अभी इस वीडियो में हम prashnavali 4.2 आपकी कक्षा 10 NCERT maths का सॉल्यूशन देखेंगे। तो आप इस वीडियो को पूरा देखना। चलिए हम इसकी शुरुआत करते हैं। बहुत आसान तरीके से समझने वाले हैं। अन्य वीडियो की लिंक दोस्तों मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखी, वहाँ से आप विजिट करके देख लें बहुत आसानी से। यहाँ पे आपको करना क्या है, पहले इसको समझो, ध्यान से समझो। यहाँ पे दोस्तों आपको कुछ भी नहीं करना है, अपने गुणनखंड विधि से पहले प्रश्न में द्विघात समीकरणों के मूल ज्ञात करने हैं। तो मूल क्या होता है दोस्तों, x का ऐसा वैल्यू होता है जो यदि हम समीकरण में पुट कर दें तो आपका समीकरण का मान कितना हो जाता है, जीरो हो जाता है, यानी वो आपका समीकरण को सेटिस्फाइड करता है। ओके, तो यहाँ पर ये तो आपने समझ लिया मूल का मतलब। तो हम शुरुआत करते हैं अपने प्रश्न संख्या एक से। इसमें x square minus three x minus ten बराबर जीरो दे रखा है। यहाँ पर आप क्या करेंगे, कुछ भी नहीं करेंगे, बिल्कुल सिंपल है। यहाँ जो आपका फर्स्ट टर्म है और जो लास्ट टर्म है इनको गुणा कर देंगे। या यह थोड़ा कई विद्यार्थियों के लिए मुश्किल रह जाता है क्योंकि साथ में एक्स स्क्वायर आ जाता है, तो आप इतना मत करो, केवल आप इतना करो, वन जो एक्स स्क्वायर के साथ यहाँ आ रहा है, कौन है वन, इसको लास्ट टर्म को गुणा कर दो तो कितना आ जाता है आपका, माइनस दस आ जाता है। अब इस माइनस दस के ऐसे टुकड़े करने हैं आपको, ध्यान से सुनो, माइनस दस के ऐसे टुकड़े करने हैं जिससे जिनको ऐड करने पर आपका क्या है, यहाँ पे जो x के गुणा में आ रहा है यानी माइनस थ्री आए। तो देखिए टुकड़े करने का क्या तरीका रहता है हमारा, प्राइम फैक्टराइजेशन। ओके, तो देखो 10 के क्या टुकड़े बन रहे हैं, दो गुणा पाँच बन रहे हैं। अब इनको इस समूह में ले, इस प्रकार से एक समूह में लेना है, इस प्रकार से इनके साथ संक्रिया करनी है कि इनको यदि हम ऐड करें तो माइनस थ्री आना चाहिए। तो देखिए जब एक संख्या आपकी माइनस की होगी और एक संख्या प्लस की होगी तभी उनको ऐड करने पर आपके पास माइनस की संख्या मिलेगी। ये आपको गणित के बेसिक नियम तो थोड़ा बहुत पता है। और गुणा करने पर आपको माइनस का कब मिलता है, जब एक संख्या माइनस की एक प्लस की तभी आपको गुणा करने पर माइनस की संख्या मिलता है। क्यों? क्योंकि हम जानते हैं कि प्लस गुणा माइनस माइनस होता है और बड़ी संख्या माइनस की है, छोटी संख्या प्लस की है, तो आप जब इनको ऐड करते हैं तो आपके पास माइनस की संख्या आती है। जैसे यहाँ पर बड़ी संख्या माइनस की है, छोटी संख्या प्लस की, इनको ऐड किया तो माइनस की संख्या आई, यानी क्या जोड़ी बन गई यहाँ पे माइनस पाँच और दो बन गया। ओके, यदि इसमें आपको दिक्कत आ रही है तो बहुत सारे क्वेश्चन दोस्तों मैंने सोल्व करवाए हैं, तो आपको वहाँ से कुछ ना कुछ आइडिया मिलेगा।
अब क्या करो, इस माइनस थ्री की जगह है जो इनको योग के रूप में लिख दो, क्योंकि देखिए इनको जोड़ते हैं तो कितना आ रहा है आपका माइनस थ्री आ रहा है। अब ये सेटिंग बैठा के यहाँ पे बाद में लिखना चाहिए। आप कहेंगे कि ऐसे तो हम कुछ भी लिख देंगे, कुछ भी जोड़ देंगे जो माइनस थ्री आ रहा हो, ऐसा नहीं करना, इसीलिए ये आपने हमने प्रोसेस किया है। तो एक्स स्क्वायर यहाँ पे देखो साथ में एक्स है तो इन दोनों के साथ में क्या आ जाएगा, एक्स आ जाएगा, माइनस फाइव एक्स और प्लस टू एक्स, और ये कितना है माइनस टेन बराबर जीरो। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, ध्यान से देखो, बहुत महत्वपूर्ण बात बता रहा हूँ। दो दो का जोड़ा बनाना है। पहले जोड़े से आपने एक्स बाहर लिया, दूसरे जोड़े से आपने दो बाहर लिया। देखिए जिसको बाहर ले सकते हैं कॉमन उसको बाहर लेते हैं, ठीक है, समझ आ गया। अब यहाँ पे बाहर लेते समय हम ध्यान क्या रखते हैं कि यहाँ और यहाँ ये क्या बनना चाहिए, आपका सेम बनना चाहिए। ये सेम होता है तो फिर हम दोबारा इसको क्या लेते हैं, बाहर कॉमन लेते हैं। तो यहाँ तो आपका x बच जाता है, यहाँ पर प्लस टू बच गया, बराबर कितना आ गया जीरो। देखिए इसको हम बराबर जीरो करेंगे या इसको बराबर जीरो करेंगे तभी तो आपका इनका गुणा जीरो आएगा, ठीक है। तो इसको जीरो करने से x बराबर कितना आ गया, पाँच आ गया। इसको जीरो करने से x बराबर कितना, माइनस दो आ गया। कैसे आया माइनस दो? जब कोई संख्या एक साइड प्लस की है उसको दूसरी साइड लेके जाते हैं तो वो माइनस की हो जाती है, कोई संख्या एक साइड माइनस की है उसको दूसरी साइड लेके जाते हैं तो प्लस की हो जाती है। तो अंततः समीकरण के मूल क्या आ गए, यहाँ लाइन लिखना है, लाइन लिखना बहुत महत्वपूर्ण है। x बराबर पाँच और माइनस दो है, ठीक है। तो ये हमने अपना पहला प्रश्न कर लिया। अब हम आते हैं अपने इसके दूसरे प्रश्न पर। देखिए हम इस एक्सरसाइज को कंप्लीट करने का कोशिश करेंगे, यदि हमारे पास पर्याप्त टाइम रहा तो, और वीडियो ज़्यादा लेंथी बनेगा तो फिर हम सेकंड पार्ट में इसको है जो कंप्लीट करेंगे। इसमें आपको क्या दिया है, देखिए two x square plus x minus six बराबर ज़ीरो है। आपको करना क्या है, बिल्कुल सिंपल है। मैंने क्या कहा, इसको और इसको गुणा करना है, तो कितना आ गया, ये माइनस का माइनस चिन्ह को साथ लेना है, माइनस बारह आ गया। अब देखिए बारह के ऐसे टुकड़े करो जिसको मल्टीप्लाई करने पर आपका माइनस बारह आना चाहिए, और इसके साथ क्या है आपका, देखो एक है, और उनको ऐड करने पर क्या आना चाहिए, एक आना चाहिए। तो बारह का आप ऐसे टुकड़े करेंगे तो आपके प्राइम फैक्टर क्या आ गए, दो मल्टीप्लाई दो मल्टीप्लाई तीन आ गए। अब देखो मैं इनको दो इनको साथ लेता हूँ, इसको अकेला लेता हूँ, तो भी आपका गुणा करने पर तो कितना आएगा, बारह आएगा। लेकिन इनको जोड़ते हैं तो आठ आता है, लेकिन एक संख्या को हम बड़ी संख्या को तो देखिए प्लस का लेना है, यहाँ पे प्लस आ रहा मतलब बड़ी संख्या को प्लस का लेना है, यहाँ माइनस आता तभी बड़ी संख्या को माइनस का लेना होता है। तो बड़ी संख्या को प्लस को लिया, छोटी को माइनस का लिया, तो आपका कितना आया माइनस चार। आपको क्या चाहिए, यहाँ पे एक चाहिए, तो आप क्या करो इन दोनों को साथ ले लो और इसको अकेला ले लो, ठीक है। ऐसे है जो आपको चेक करना होता है थोड़ा मेहनत करके। ये आ गया चार और ये आ गया तीन। अब इनको ऐड कर रहे हैं तो कितना प्लस का आ रहा है, इनको जब गुणा कर रहे हैं तो आपका कितना आ रहा है माइनस का बारह आ रहा है। तो ये आपका यहाँ पे सेटिंग बैठ गया, यानी कौन सा सेटिंग बैठा चार और माइनस तीन। इनको जब ऐड कर रहे हैं तो ये आ रहा है, इनका गुणा कर रहे हैं तो माइनस बारह आ रहा है, यानी इस एक की जगह हम क्या लिख सकते हैं, यह लिख सकते हैं। ओके, समझ आ गया। तो चलो मैंने लिख दिया एक्स स्क्वायर और four x minus three x. देखिए साथ में एक्स आ जाएगा, बस ये ध्यान रखना है, केवल संख्या ही नहीं लिखना, क्या है साथ में एक्स आ जाएगा, बराबर कितना आ गया जीरो। अब अगले स्टेप में हम क्या करते हैं, अगले स्टेप में हम करते हैं दो दो का यहाँ पे जोड़ा बनाते हैं। इस पहले जोड़े से देखिए मैं क्या बाहर ले सकता हूँ, टू एक्स बाहर कॉमन ले सकता हूँ, तो यहाँ पे क्या आ गया एक्स आ गया, यहाँ पे टू आ गया, ठीक है। इस जोड़े से देखिए मैं माइनस थ्री बाहर कॉमन ले सकता हूँ, यहाँ एक्स आ गया, यहाँ पर प्लस टू आ गया, बराबर जीरो। अब यहाँ जो है वो आपका सेम टू सेम यहाँ है, तो इसको हम बाहर ले लें, यहाँ पर टू एक्स आ गया और ये माइनस थ्री बराबर ज़ीरो आ गया, तो एक्स प्लस टू बराबर ज़ीरो या टू एक्स माइनस थ्री बराबर ज़ीरो, तो एक्स बराबर यहाँ से कितना आ गया माइनस टू आ गया, यहाँ से टू एक्स बराबर ये इस तरफ जाएगा तो कितना थ्री आ गया, एक्स बराबर आपका कितना थ्री बाई टू आ गया। अब ऐसा मैंने क्यों किया, तो इसके लिए आप कुछ गणित के नियम ध्यान रखेंगे। जब आप किसी भी संख्या का साइड चेंज करते हैं तो प्लस की है तो माइनस की हो जाती है, गुणा में है तो भाग में चली जाती है, और भाग में है तो गुणा में आ जाती है, ठीक है। इसके विपरीत देखो माइनस किया तो किसकी प्लस की हो जाती है, ये बस नियम ध्यान रखेंगे। अंततः मूल क्या आ गया आपके पास, समीकरण के मूल x बराबर माइनस दो और तीन बटे दो हैं। अब देखिए हम अगले क्वेश्चन में आ गए, कहाँ, इसके थर्ड नंबर क्वेश्चन में आ गए। तो थर्ड नंबर क्वेश्चन में देखो आपको क्या दे रखा है, अंडू टू दे रखा है और साथ में एक्स स्क्वायर दे रखा है और ये प्लस सात एक्स दे रखा है और यहाँ पे पाँच अंडरूट दो रखा है बराबर ज़ीरो दे रखा है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, वही अपना फर्स्ट एंड लास्ट को गुणा करना है। तो अंडरूट दो गुणा पाँच अंडरूट दो। तो अंडरूट दो गुणा दो कितना दो हो जाता है। हमेशा ध्यान रखिए कोई भी संख्या खुद के अंडरूट के साथ गुणा होती है तो उसका अंडरूट हट जाता है। तो दो आ गया इनका गुणा, दो गुणा पाँच कितना दस आ गया। दस के हम टुकड़े करते हैं तो आपके पास क्या आते हैं, दो और पाँच आते हैं। इनको जोड़ते हैं तो क्या आना चाहिए आपका, जो यहाँ x के साथ आ रहा है वो आना चाहिए। तो आपका आसानी से देखिए क्या आ गया, सात आ गया। तो इनको लिख दो, सात को क्या लिख दो, दो प्लस पाँच लिख दो। सात में x आ रहा है तो ये टू एक्स प्लस पाँच एक्स और ये प्लस पाँच अंडरूट दो बराबर जीरो है। अब आपको क्या करना है, इनका जोड़ा बनाना है, इनका जोड़ा बनाना है। इस जोड़े से देखिए आप बाहर क्या लेंगे, अंडरूट टू एक्स बाहर लेंगे। अंडरूट टू एक्स बाहर क्यों लेंगे, देखिए टू का मतलब क्या है यहाँ पर, अंडरूट टू गुणा टू है, तो एक अंडरूट टू बाहर चला जाएगा तो आपका बचेगा क्या, यहाँ पर देखिए ये अंडरूट टू और एक्स स्क्वायर से एक्स बाहर चला गया तो एक्स बच गया। यहाँ पे क्या बच गया, अंडरूट टू और एक्स आपका बाहर चला गया, ठीक है। अब इन दोनों से देखिए आप क्या बाहर ले सकते हैं, पाँच बाहर कॉमन ले सकते हैं, तो x plus अंडरूट टू बराबर जीरो आ गया। यहाँ भी x plus अंडरूट टू है, यहाँ भी x plus अंडरूट टू है, तो इसको हमने अगेन दोबारा है जो बाहर ले लिया। तो यहाँ आ गया आपका अंडरूट टू एक्स, यहाँ आ गया प्लस पाँच बराबर ज़ीरो। अब देखिए यहाँ पे x plus अंडरूट टू बराबर ज़ीरो या अंडरूट टू एक्स प्लस पाँच बराबर ज़ीरो, ठीक है। इसको ज़ीरो करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, मतलब x का वैल्यू निकालने के लिए इसको इस तरफ ट्रांसफ़र करना पड़ेगा। तो मैंने कहा क्या बोला आपको, ट्रांसफ़र करने पर हमारा गणित का क्या नियम फॉलो होता है, प्लस से माइनस हो जाता है। यहाँ पर प्लस से माइनस हो जाएगा और जो अंडरूट टू इसके गुणा में है वो इसके भाग में आ जाएगा। तो अंततः आपके समीकरण के मूल क्या आ गए, x बराबर अंडरूट टू व x बराबर माइनस पाँच अंडरूट पाँच बटे अंडरूट दो है, ठीक है। आसान लगा। तो हम आगे बढ़ेंगे, अपने कौन से प्रश्न पे जाएंगे, इससे जो आगे बैठा हुआ है उसको भी तो उससे उससे भी तो बात करनी है। कौन है, चार नंबर, इससे बात करते हैं। चलो इससे बात की तो ये क्या है, two x square minus x plus one by eight. तो देखिए ऐसे क्वेश्चन को कैसे डील करेंगे, इसको बोथ साइड आप एट से मल्टीप्लाई कर दो। किससे मल्टीप्लाई कर दो, एट से मल्टीप्लाई कर दो। तो यहाँ पर देखो एट का मल्टीप्लाई तो कितना आ गया, वन सिक्स एक्स स्क्वायर आ गया और यहाँ एट का मल्टीप्लाई, और यहाँ देखो one by eight multiply eight, eight से एट कैंसिल हो गया, कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा, बराबर जीरो के साथ देखिए किसी भी संख्या का मल्टीप्लाई करते हैं तो जीरो हो जाता है। इसको है जो ऐसा थोड़ा कन्वर्ट कर लेना चाहिए। अब आपका वही तरीका, फर्स्ट जो एक्स स्क्वायर के साथ आ रहा है उसको और यहाँ पे जो कांस्टेंट है उनको हम गुणा करवाते हैं, तो कितना आ गया, सोलह आ गया। सोलह के ऐसे टुकड़ी कर दो, ठीक है। आप देखेंगे कि चार का स्क्वायर क्या होता है, सोलह होता है, यानी चार गुणा चार आपका सोलह। तो ये आपके दो क्या हो गए, टुकड़े हो गए। इनको ऐड करने पर आपका क्या आना चाहिए, यहाँ पे माइनस एट आना चाहिए। माइनस कब आता है, जब दोनों संख्याएं माइनस की हो, ठीक है। तो ये कितना आ रहा है, माइनस एट आ रहा है। और जब दोनों संख्याएं माइनस की है उनका गुणा करते हैं तो आपका क्या आता है, मल्टीप्लाई प्लस का आता है। कैसे, गणित में आपका माइनस गुणा माइनस क्या होता है, प्लस होता है। तो ये आपके बेसिक जो नियम है ये आपको याद होने चाहिए, तभी आप इस एक्सरसाइज को कर पाएंगे, अन्यथा आपकी ये एक्सरसाइज क्या बन जाती है, बहुत मुश्किल बन जाती है। जबकि ये क्या है, आपकी सबसे आसान एक्सरसाइज है और सबसे अच्छे नंबर लाने वाली है। तो यहाँ पर देखो इसको क्या लिखेंगे हम, माइनस एट को माइनस फोर एक्स और माइनस फोर एक्स और ये प्लस कितना है, वन है, बराबर जीरो। अब दो दो का यहाँ पे जोड़ा बनाते हैं। इस जोड़े से हमने क्या बाहर लिया, माइनस चार एक्स बाहर लिया। यहाँ क्या आ गया, नहीं केवल चार एक्स बाहर लिया, सॉरी, इससे माइनस चार, इससे माइनस चार एक्स नहीं बल्कि माइनस वन बार आएगा। ओके सॉरी, बोलने में मिस्टेक हो गया। यहाँ पे देखो सोलह से चार गया, क्या आ गया, चार आ गया। एक्स स्क्वायर से एक्स गया, एक्स आ गया। यहाँ पे ये बाहर चला गया, कितना आ गया, माइनस वन आ गया। यहाँ पर देखिए माइनस का है संख्या, यहाँ पे क्या है, प्लस का। फोर एक्स देखो माइनस का है प्लस का, तो उनका चिन्ह चेंज करने के लिए हम क्या लेते हैं, बाहर माइनस का एक लेते हैं। माइनस बाहर लेने का खास बात क्या होता है, जो माइनस का होता है प्लस का हो जाता है, जो प्लस का वो माइनस का हो जाता है। ओके, ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि देखिए ये माइनस तो आपका बाहर चला गया, अब माइनस यहाँ पे माइनस होना चाहिए माइनस बाहर जाने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे माइनस है तभी आपका माइनस बाहर आएगा, जब माइनस अंदर गुणा होगा तो ये माइनस गुणा माइनस प्लस हो जाएगा और प्लस गुणा माइनस माइनस हो जाएगा। ओके, या ऐसे बिल्कुल सिंपल सा याद रख लो कि आपके अंदर चिन्ह बदल जाते हैं। यहाँ पर यहाँ पर इसको हमने बाहर ले लिया, यहाँ पर ये बचा, यहाँ पर माइनस वन बचा बराबर ज़ीरो। अब देखो फोर एक्स माइनस वन बराबर ज़ीरो या फोर एक्स माइनस वन बराबर ज़ीरो, तो x बराबर यहाँ से कितना, इसको यहाँ भेजेंगे प्लस का आ गया, गुणा में भाग में आ जाएगा। यहाँ पर x बराबर कितना आ गया, वन बाई फोर आ गया। अंततः इसके जो मूल है वो आपके क्या है, दोनों मूल समान निकल कर आए हैं, ठीक है। अंततः समीकरण के मूल X बराबर एक बटे चार व एक बटे चार हैं। तो ये हमने अपना इसका चार नंबर प्रश्न भी हल कर लिया। अब हम आ जाते हैं अपने सीधा छलांग मारते हुए पाँच नंबर प्रश्न पर। ओके, अब देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, इसको लास्ट को मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ पे कितना है देखिए, एक्स स्क्वायर के गुणा में सौ है, यहाँ पे कितना है वन है, तो गुणा करते हैं कितना आता है आपका सौ आ जाता है। सौ के ऐसे टुकड़े करने हैं जिससे कि आपके पास माइनस बीस आना चाहिए। तो आपको डायरेक्ट पता है कि इसके क्या होंगे टुकड़े। देखिए सौ को आप क्या लिखते हैं, दस गुणा दस लिखते हैं, यही तो लिखते हैं। तो ये माइनस दस ले लो, ये माइनस दस ले लो, इनको ऐड करेंगे कितना आएगा आपका। ओके, क्या लिखते हैं दस गुणा दस, और इनको माइनस दस ले लो, इनको माइनस दस ले लो, तो कितना आएगा माइनस बीस आ जाएगा। और यही तो हमें यहाँ पर चाहिए। जब माइनस दस गुणा माइनस दस गुणा करते हैं आपका प्लस का सौ आएगा, क्योंकि मैंने आपको अभी स्पष्ट किया कि माइनस गुणा माइनस गणित में प्लस हो जाता है। ठीक है, तो आपका यहाँ पे क्या आ गया, बीस की जगह माइनस दस एक्स माइनस दस एक्स, बीस की जगह देखिए माइनस दस माइनस दस रखा, सात में एक्स है तो सात एक्स आ गया, यहाँ पे प्लस क्या है आपका वन है, बराबर जीरो आ गया। अब दो दो का हम जोड़ा बनाते हैं, इस जोड़े से हमने दस एक्स बाहर लिया, ठीक है, तो सौ से दस गया आ गया दस, एक्स स्क्वायर से एक्स गया आ गया एक्स, और यहाँ पे आपका एक बचा। इससे देखिए प्लस का छः, यहाँ प्लस का है नहीं तो हम माइनस एक बाहर लें, कॉमन लेंगे चिन्ह बदलने के लिए। तो ये आपका कुछ ऐसा है जो बन गया। ओके, एक मिनट पेन चेंज कर लिया मैंने, बराबर जीरो आ गया। अब यहाँ भी सेम है, यहाँ भी सेम है, ठीक है, तो यहाँ कितना बचा दस एक्स बच गया, यहाँ पे कितना माइनस एक बच गया, बराबर आपका जीरो। तो माइनस दस एक्स माइनस वन बराबर ज़ीरो या दस एक्स माइनस वन बराबर ज़ीरो। यहाँ से एक्स बराबर कितना आ गया एक बट्टे दस आ गया, यहाँ से एक्स बराबर कितना आ गया एक बट्टे दस आ गया। ठीक है, कैसे है इसको यहाँ भेजेंगे दोस्तों, ये किसका माइनस का प्लस का हो जाएगा, ये गुणा में है तो इसके दूसरी साइड भेजेंगे भाग में आ जाएगा। सिमिलरली यहाँ टू, अंतः समीकरण के मूल आपके क्या आ गए एक बट्टे दस व एक बट्टे दस हैं।
X बराबर, ठीक है। ये हो गया आपका पहला प्रश्न हल। अब देखिए दूसरे प्रश्न में आपको क्या है, इसी टाइप की जो उदाहरण एक में समस्याएं दी गई है उनके मूल निकालने और कुछ भी नहीं करना है। तो ये आप है जो आप खुद करेंगे। मैं आपको है जो कौन सा प्रश्न कराने वाला हूँ, आपका तीन नंबर प्रश्न करवाने वाला हूँ। तीन नंबर में क्या दे रखा है, दो संख्याएं ज्ञात कीजिए जिनका योग सत्ताईस हो, गुणनफल एक सौ बयासी हो। तो इस कंडीशन में हम क्या करते हैं, हम मान लेते हैं कि माना दो संख्याएं क्रमशः क्रमशः x तथा y है, ठीक है। अब आपको प्रश्न अनुसार क्या दिया उसको लिखो। प्रश्न अनुसार आपको दिया है x प्लस वाई बराबर इनका योग कितना है सत्ताईस है, इनका गुणनफल कितना है आपका एक सौ बयासी। ये इसने है जो आपके प्रश्न में दिया है और मैं कुछ भी नहीं कर रहा हूँ एक्स्ट्रा, जो आपको प्रश्न में दे रखा वही मैं कर रहा हूँ। अब क्या करना है, देखो यहाँ से इसको वन दे दो, इसको दो दे दो, तो समीकरण एक से इसको x को यहाँ पे ट्रांसफ़र कर दूँ मैं तो क्या आ जाएगा, y बराबर सत्ताईस प्लस का है तो माइनस का हो जाएगा इस तरफ, का मान समीकरण दो में रखने पर देखिए यहाँ पे y का मान हमने क्या रख दिया, सत्ताईस माइनस एक्स रख दिया, और ये कितना आपका एक सौ बयासी है। हम क्या करते हैं, इस x को अंदर गुणा करते हैं तो कितना आ गया सत्ताईस एक्स आ गया, माइनस एक्स स्क्वायर आ गया, बराबर कितना है एक सौ बयासी है। अब देखिए जब आप गुणनखंड कर रहे हैं तो ध्यान रखना है कि एक्स स्क्वायर आपको प्लस का ही रखने का कोशिश करना है। तो माइनस का है तो इसका प्लस का करने का क्या तरीका है, इसको हम दूसरी साइड ले जाएं, तो इस साइड ले आए तो ये आपका प्लस का हो गया, लेकिन ये क्या हो जाएगा, इसको भी दूसरी साइड लाएंगे माइनस का हो गया, और ये तो आपका प्लस का बैठा है तो प्लस का ही रहेगा, और इस तरफ अब आपका क्या बच गया, जीरो बच गया। जब ये दोनों यहाँ पे चले गए तो पीछे कुछ बचा ही नहीं, तो क्या लिखते हैं हम, जीरो लिखते हैं, इक्वल टू जीरो आ गया। अब आपका वही तरीका, इनको गुणा करेंगे कितना आ गया एक सौ बयासी आ गया। एक सौ बयासी के देखिए हम फैक्टराइजेशन करते हैं तो कितना इक्यानवे आ गया। इक्यानवे में किसका भाग जाता है आपका, सात का भाग जाता है। सात का भाग कितनी बार जाता है, एक बार जाता है, तीन बार जाता है, यानी इन दोनों का गुणा करते हैं तो कितना देखिए चौदह आ गया, या ऐसे लिख सकते हैं दो गुणा सात गुणा तेरह, इनका गुणा कितना चौदह, ठीक है, इनका गुणा ये तो आपका तेरह प्राइम नंबर है तो तेरह ही आएगा डायरेक्ट। अब देखिए इनको ऐड करके देखना चाहिए आपको, कितना आ रहा है, सत्ताईस आ रहा है ना। तो आपके जो एक सौ बयासी आया है, एक सौ बयासी के यहाँ पे टुकड़े क्या आ गए, इसको ध्यान में रखते हुए चौदह और तेरह आ गए। लेकिन आपको ये किसका चाहिए, माइनस का, मतलब इन दोनों को माइनस का लेंगे, तभी माइनस का क्या आ गया सत्ताईस। अब माइनस के सत्ताईस को हम क्या लिख सकते हैं, इस फॉर्म में लिख सकते हैं, यानी माइनस चौदह एक्स माइनस तेरह एक्स, और देखिए माइनस सत्ताईस को हमने इस फॉर्म में लिखा, साथ में एक्स है तो इनके साथ भी क्या आ गया, एक्स आ गया, ये बात ध्यान रखें। अब दो दो का जोड़ा बनाया, यहाँ से एक्स बाहर लिया, यहाँ से देखिए माइनस तेरह को बाहर लिया तो एक्स बचा। देखिए एक सौ बयासी का मतलब क्या है, एक सौ बयासी का मतलब है चौदह गुणा तेरह, तो आपका तेरह बाहर जा रहा है गुणा में तो पीछे क्या बचेगा, चौदह बचेगा। माइनस है तो ये प्लस से माइनस हो जाएगा, माइनस भी बाहर जा रहा है साथ में, ओके, इसको भी ध्यान रखना है। यहाँ और यहाँ देखो ये सेम है, बाहर आ गया तो यहाँ x बच गया और यहाँ पे कितना माइनस तेरह बच गया, बराबर कितना जीरो। तो या x minus चौदह बराबर जीरो या x minus तेरह बराबर जीरो। अब लिखना है यहाँ और बीच इन बीच के यहाँ लिखना है। तो देखिए यहाँ से x बराबर कितना आ गया, चौदह आ गया, यहाँ से x बराबर कितना आ गया, तेरह आ गया। तो हम लिखेंगे अंतः समीकरण के मूल, या समीकरण के मूल नहीं, यहाँ पे अंतः संख्याएं, अंतः संख्याएं चौदह व तेरह हैं, जिनका जो आपका प्रश्न में लैंग्वेज दिया है वो लिख देंगे, योग सत्ताईस तथा गुणनफल एक सौ बयासी है। तो ये आपको पूरा प्रोसेस करने के बाद है जो पता लगे, लेकिन आपने तो यहीं से पता लगा लिया कि ये संख्या ही है, ठीक है। तो बस एक प्रकार से ये आपका क्या हुआ, थोड़ा वाइस वर्सा प्रोसेस हुआ। लेकिन दोस्तों प्रोसेस मेथड को आपको ध्यान में रखना है और आपको जितना कोशिश करना है कि आपके अच्छे से अच्छे नंबर आएँ।
अब देखिए प्रश्न संख्या चार को नहीं छोड़ना है, चार को भी करेंगे। देखिए अगले प्रश्न में आपको क्या दे रखा है, दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांकों पूर्णांक ज्ञात कीजिए जिनके वर्गों का योग तीन सौ पैंसठ है। एक मिनट एक्सपोजर लो खोलें तो अब अब आपको दिखेगा, ठीक है। तो यहाँ पे दो धनात्मक पूर्णांक इसने बोल दिया, मतलब क्या हुआ, इसका मतलब एक ही हुआ जो मैं अभी लिख रहा हूँ। क्रमागत धनात्मक पूर्णांक कौन से होते हैं, हमने माना दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक क्रमशः आपका x है। क्रमागत मतलब क्या है, अगला जो आएगा वो इसमें एक जोड़ने से आएगा। जैसे क्रम होता है आपका, संख्याओं का क्रम होता है, क्या होता है, एक के बाद दो आती है, तो देखो एक है, दो कैसे आएगा, एक में एक जोड़ने से, तो ये इसका अगला आएगा। फिर इसका अगला कैसे आएगा, इसमें एक और जोड़ने से, ये है। अब प्रश्न अनुसार क्या दे रखा है, प्रश्न अनुसार दे रखा है कि इनके वर्गों का योग तीन सौ पैंसठ हो। इनके वर्गों का योग, तो देखो इनका वर्ग करेंगे कितना, तीन सौ पैंसठ, ठीक है। बस अब इसका कैलकुलेशन करना है। देखिए यहाँ पे आपको हम जानते हैं कि आपका a plus B का होल स्क्वायर क्या होता है, a square plus b square plus two a b होता है। इन दोनों की तुलना करें तो a बराबर कितना है, x है, b बराबर कितना है, एक है। तो यहाँ एक्स स्क्वायर आ गया, यहाँ कितना एक्स स्क्वायर आ गया, a की जगह देखिए x, b की जगह एक, तो एक का स्क्वायर एक होता है। यहाँ पे टू, ए की जगह x है, b की जगह एक है, ए का किसी भी संख्या के साथ गुणा करते हैं तो आपका वही आता है, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो x square plus x square क्या हो गया, टू एक्स स्क्वायर हो गया, और ये कितना आपका टू एक्स है। इस एक को यहाँ भेजेंगे या इसको यहाँ ले आओ तो वन प्लस का है और ये प्लस का है, तो इस तरफ आकर माइनस का हो जाएगा, सॉरी। देखिए तीन सौ पैंसठ में से एक गया, कितना आ गया, ये आ गया। अब देखो यहाँ भी दो है, यहाँ भी दो है, तो इससे भी दो हम बाहर ले सकते हैं कॉमन, तो यहाँ एक्स स्क्वायर बच गया, यहाँ एक्स बच गया, यहाँ दो बाहर लिया, तो दो बाहर कैसे लिया जाता है यहाँ बताता हूँ। देखिए इसमें दो का भाग दे दो आप, आठ बार, उसके बाद दो बार। तो आप इसको क्या लिख सकते हैं, तीन सौ चौंसठ को लिख सकते हैं दो गुणा एक सौ बयासी। क्या लिख सकते हैं, दो गुणा एक सौ बयासी लिख सकते हैं ना। तो अब दो आपका बाहर जाएगा तो पीछे कितना बचेगा, एक सौ बयासी बचेगा। ओके, अब ये देखो किस गुणा में है, तो यहाँ जीरो के भाग में आएगा, तो जीरो, जीरो के भाग में किसी भी संख्या का भाग देते हैं तो आपका जीरो हो जाता है। या ऐसे समझ लो कि इसके दोनों ओर दो का भाग देने पर ये आपका एक हो गया और यहाँ पे जीरो भाग दो जीरो हो गया। अब देखो यहाँ पे आगे वही प्रोसेस आपका, इसके साथ आपको बड़ी संख्या नहीं दिखाई दे रही, मतलब क्या एक है, इनका गुणा करते हैं तो आपका कितना आता है, माइनस बयासी आ रहा है। बयासी के अभी जस्ट हमने टुकड़े किए थे इस पहले वाले प्रश्न में। ओके, ये टुकड़े किए तो आपके कितना आया था, चौदह गुणा तेरह आया था। ठीक है, उसमें दिक्कत थोड़ी है। अब आपको क्या करना है इनके साथ, वो तो इसको ध्यान में रखते हुए करना होता है। यहाँ पे देखो आपको प्लस का चाहिए, तो यानी बड़ी संख्या को प्लस कर लेना है, और इनका गुणा क्या चाहिए, माइनस का चाहिए। माइनस का गुणा कब आता है, जब एक संख्या प्लस की है एक संख्या माइनस की है। ओके, या चलिए उसको उस कॉन्सेप्ट को छोड़िए, यहाँ पे प्लस का चाहिए वो भी एक चाहिए, तो एक देखिए इनको जोड़ने से तो नहीं आएगा, यानी एक में से दूसरी को घटाएंगे तब आपका एक आएगा। तो यहाँ पे चौदह में से तेरह जा रहा है, कितना आ रहा है, एक आ रहा है, और इनका गुणा करेंगे तो कितना आ रहा है, माइनस बयासी आ रहा है। देखो ये माइनस है और इनका गुणा एक सौ बयासी, तो यहाँ पे इस एक को क्या लिख दिया हमने, माइनस नहीं प्लस चौदह माइनस तेरह, साथ में एक्स है तो देखिए एक्स आ गया। ये ध्यान रखना कि एक्स को नहीं छोड़ देना कहीं से। अब इनका जोड़ा इनका जोड़ा, इस जोड़े से आपने एक्स बाहर ले लिया तो अंदर में ये आ गया। इस जोड़े से देखिए माइनस तेरह आपने बाहर ले लिया तो यहाँ एक्स आ गया, यहाँ पे चौदह आ गया, माइनस यहाँ ये भी आ गया, यहाँ ये भी आपका बाहर आ गया। अब यहाँ भी एक्स प्लस चौदह, यहाँ भी एक्स प्लस चौदह है, तो यहाँ एक्स आ गया और यहाँ पर माइनस तेरह आ गया, बराबर जीरो। तो एक्स प्लस चौदह बराबर जीरो या एक्स माइनस तेरह बराबर जीरो। अब तो x बराबर कितना आ गया, इसको यहाँ भेजेंगे प्लस का है माइनस का हो जाएगा, इसको यहाँ भेजेंगे माइनस का है प्लस का हो जाएगा। अंततः दो क्रमागत पूर्णांक X बराबर तेरह और दूसरा कौन है, x plus one, यानी तेरह प्लस वन कितना, चौदह है। यहाँ पे एक लाइन लिखेंगे x बराबर माइनस चौदह छोड़ने पर, क्योंकि आपके पूर्णांक क्या है, धनात्मक है, तो यहाँ लिखेंगे चूंकि पूर्णांक धनात्मक है, यानी x का वैल्यू धनात्मक है, क्योंकि पूर्णांक धनात्मक है तो हम ऋणात्मक नहीं ले सकते। तो ऐसी कंडीशन में आपका ये आता है, तो इसको फिर हम क्या करते हैं, एक लाइन लिख के छोड़ देते हैं। ओके, तो ये आ गया आपके कौन से पूर्णांक, तेरह और चौदह आ गए। ठीक है, अब आपको अगला क्वेश्चन की बात करना है। ठीक है, रुकेंगे थोड़ी यहाँ तक। देखिए पाँच नंबर प्रश्न में इसने आपको क्या दे दिया है ऐसा, बिल्कुल कुछ भी नहीं दिया इसने, आपको सिंपल सी बात कही है कि एक समकोण त्रिभुज की ऊंचाई, समकोण त्रिभुज कैसा होता है, जिसका एक कोण आपका नब्बे डिग्री का होता है, यह होता है समकोण त्रिभुज। ठीक है, ऊंचाई उसके आधार से सात सेमी कम है, इसकी कर्ण तेरह सेमी है। कर्ण कौन सी होती है, ये आपको कितनी दे दी, तेरह दे दी, और आधार इसका x है तो इसकी ऊंचाई कितनी है, आधार से सात कम है। ठीक है, तो अन्य दो भुजाएं ज्ञात कीजिए, बिल्कुल सिंपल। अन्य दो भुजाओं का मतलब क्या है इसका, आपको ये तो दे दी है, ये दो ज्ञात करनी है, इन दोनों में रिलेशन दे दिया कि ये जो x है तो ये जो इसका ऊंचाई है वो x से कितना है, यानी इसके आधार से कितना सात कम है। क्वेश्चन को दोबारा पढ़ा दोबारा पढ़ा करो जब समझ नहीं आए तो। एक समकोण त्रिभुज की ऊंचाई इसके आधार से सात सेमी कम है, यदि कर्ण तेरह सेमी का हो तो अन्य दो भुजाएं ज्ञात कीजिए। ओके, समझ आ गया। तो यहाँ पे आपको लिखना है माना आधार बराबर एक्स सेमी, प्रश्न अनुसार ऊंचाई बराबर कितनी है, आधार से सात कम है, तो कितना आ गया, x minus सात सेमी आ गया। अब हम क्या जानते हैं, पाइथागोरस प्रमेय जानते हैं। प्रमेय से आपका क्या होता है, आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर बराबर कर्ण स्क्वायर। अब मान रखते हैं कर्ण का वैल्यू कितना है, देखो तेरह सेमी है तो तेरह का स्क्वायर कितना आ गया, वन सिक्सटी नाइन आ जाएगा। आधार x है तो x का स्क्वायर, लंब यानी ऊंचाई, ओके लंब को है जो ऊंचाई लिख दो, ठीक है, यहाँ पे आपको कंफ्यूजन ना हो। ऊंचाई का स्क्वायर कितना है, x minus सेवन, तो यहाँ आ गया आपका एक्स स्क्वायर, यहाँ एक्स स्क्वायर माइनस चौदह एक्स, सात का स्क्वायर कितना होता है आपका उनपचास, ठीक है। X square plus x square कितना हो गया टू एक्स स्क्वायर और ये माइनस चौदह एक्स। अब इसको यहाँ लाएंगे बेचारे को, तो ये प्लस का है माइनस का हो जाएगा। देखिए वन सिक्सटी नाइन माइनस कितना उनपचास, तो यहाँ ज़ीरो आ गया, यहाँ पर दो आ गया, कितना एक सौ बीस आ गया ना, सही लिख रहा हूँ मैं। अब देखो यहाँ पे माइनस का 120 आ गया क्योंकि ये आपका माइनस का, बड़ी संख्या माइनस का है, छोटी संख्या, ठीक है, ओके। एक बार मैं है जो चेक करता हूँ क्या मैंने सही किया। हाँ दोस्तों सही किया है अभी तक तो, ठीक है। यहाँ पे आपका उनपचास आया है और तेरह का स्कोर वन सिक्सटी नाइन आया, ओके सही चल रहे हैं। तो इसका वैल्यू आ गया आपका माइनस एक सौ बीस बराबर जीरो। अब यहाँ से यहाँ से यहाँ से हम बाहर क्या ले सकते हैं, टू को बाहर कॉमन ले सकते हैं। यहाँ सात एक्स आ गया, यहाँ माइनस साठ बराबर जीरो। दोनों साइड टू का भाग देंगे तो यहाँ जीरो बाई टू जीरो हो जाएगा। जीरो में किसी भी संख्या का भाग देते हैं जीरो आ जाता है और ये टू आपका वन हो जाएगा। तो एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स माइनस कितना साठ बराबर जीरो आ गया। अब इसको आपको सोल्व करना है। ये आपका क्या है, एक द्विघात समीकरण बन गया। द्विघात समीकरण के मूल ज्ञात करने में आपको अभी अच्छे से बता चुका हूँ, वही आपको करना है। हम क्या करते हैं, फर्स्ट एंड लास्ट को मल्टीप्लाई करते हैं। फर्स्ट में यहाँ जो एक्स स्क्वायर के साथ आ रहा है, यहाँ कितना है माइनस का साठ, तो कितना आ गया मल्टीप्लाई आपके पास माइनस का साठ। इसके ऐसे टुकड़े करने हैं जिनको ऐड करने पर आपका क्या आए, माइनस सात आए। तो देखिए इसके टुकड़े क्या होते हैं, आपके टुकड़े होते हैं दो गुणा दो गुणा पाँच गुणा तीन, ये पंद्रह, तीस और ये कितना? साठ। ओके, अब आपको यहाँ क्या करना है वो ध्यान से देखो, कितना आना चाहिए? माइनस सात आना चाहिए, तो ये आपका पंद्रह हो जाता है, इसमें से यदि हम माइनस करते हैं तो ग्यारह आ रहा है, ये आपका दस हो जाता है, ठीक है। और एक मिनट <clears throat> ऐसे बनेगा, देखो ये इनका गुणा कितना हो गया आपका, चार गुणा तीन बारह हो गया, ये कितना पाँच, इनका जब अंतर लेते हैं कितना आ रहा है सात, ये तो प्लस का, हमें यहाँ पे क्या चाहिए माइनस का चाहिए, तो बड़ी संख्या को माइनस का ले लो, छोटी संख्या को प्लस का ले लो, तो कितना आ गया माइनस सात आ गया। माइनस सात की जगह अब हम ये लिख सकते हैं, बस यहाँ पर यही हमारा चुनाव करना ही मकसद होता है। तो देखिए इसके साथ x आ रहे हैं तो यहाँ साथ में x लिखेंगे, ठीक है, ये प्लस पाँच का और ये माइनस साठ बराबर जीरो। अब आपको क्या करना है, दो दो का जोड़ा बनाना है, यहाँ से x बाहर ले लिया, x minus बारह, यहाँ से पाँच बाहर ले लिया, x minus बारह आ गया बराबर जीरो। यहाँ भी x minus बारह, यहाँ भी x minus बारह, इसको हमने बाहर ले लिया, यहाँ पे क्या आ गया x plus five आ गया बराबर जीरो। अब देखो x minus बारह बराबर जीरो या x plus five बराबर ज़ीरो, तो x बराबर कितना बारह आ गया, यहाँ से x बराबर माइनस फाइव आया, तो x बराबर हम जो माइनस का है उसको छोड़ देंगे, x बराबर बारह लेने पर, चूँकि लंबाई माइनस नहीं हो सकती, लंबाई ऋणात्मक नहीं हो सकती, नहीं हो सकती, ठीक है, ओके। तो आपका आधार कितना आ गया, बारह सेमी आ गया। देखिए यहाँ पे हमने आधार कितना माना, x semi माना, x का वैल्यू आपके पास कितना आया है बारह, तो बारह सेमी आ गया। और इसकी ऊंचाई आपकी x minus सात यानी बारह माइनस सात कितनी, पाँच सेमी आ गई, ठीक है। तो यही आपका यहाँ पे छोटा सा क्वेश्चन है। अब देखिए यहाँ पे आप है जो एक चीज़ और करेंगे, इस वीडियो को तो अपने दोस्तों को शेयर करेंगे और नीचे कमेंट करेंगे, तो मैं है जो आपको कौन सा क्वेश्चन का सॉल्यूशन दूंगा, ये छः नंबर क्वेश्चन का सॉल्यूशन दूंगा। देखिए दोस्तों आपसे एक शर्त तो मैं रखूँगा, ठीक है, एक कंडीशन तो रखूँगा कि आप इसको कमेंट करेंगे तभी आपको छः नंबर क्वेश्चन सोल्व करके दे दूंगा। और अब की बार छः नंबर ही नहीं बल्कि पूरा चैप्टर आपको एक साथ एक ही वीडियो में लाइव क्लास में सोल्व करके दे दूंगा।